आपके हृदय में आपकी गर्दन में स्थित रक्तवाहिका के माध्यम से आपके मस्तिष्क को रक्त पंप करता है। ये रक्तवाहिकाएं जिन्हें धमनियां कहा जाता है, वे आगे बढ़कर और भी छोटी धमनियों की शाखाएं बन जाती है जो मस्तिष्क की कोशिकाओं को रक्त पहुंचाती है। इनमें से कुछ छोटी धमनियां एक दूसरे के साथ जुड़कर एक लूप यानी कि पाश बनाती है, जिसे सर्कल ऑफ विलिस कहा जाता है। धमनियों की दीवारों में विशेष प्रकार की मांसपेशियां और लोचदार परतें होती है जो उन्हें और उनमें से बहने वाले रक्त के आवेग के मुताबिक खुद को ढालने में मदद करती है। कभी-कभी बीमारियों, चोटों या जन्मजात दोषों के कारण सर्कल ऑफ विलिस की धमनियों की दीवार में कई कमजोर स्थान बन जाते हैं। ये कमजोर स्थान आमतौर पर वहां बनता है जहां धमनियां विभाजित होती है। समय के साथ धमनी के माध्यम से बहने वाले रक्त के प्रवाह के दबाव के कारण कमजोर स्थान पर अधिक दबाव पड़ता है। यह निरंतर बहते रक्त के दबाव के कारण ये कमजोर स्थान गुब्बारे की तरह फूलकर बाहर आ जाता है, जिसे एक बुलबुले जैसा बन जाता है, जिसे सेरेब्रल यानी कि मस्तिष्क संबंधी एन्यूरिज्म कहा जाता है। यह सेरेब्रल एन्यूरिज्म का सबसे सामान्य प्रकार है, जिसे सैक्युलर या बैरी एन्यूरिज्म कहा जाता है। समय के साथ यह एन्यूरिज्म विकसित हो सकता है और मस्तिष्क के आसपास के ऊतकों और तंत्रिकाओं पर दबाव डाल सकता है। एन्यूरिज्म में से रक्त का रिसाव भी हो सकता है। यदि उसकी दीवार बहुत ही पतली हो जाती है तो एन्यूरिज्म अचानक से फट या टूट सकता है और उसमें से बहता हाई प्रेशर यानी कि उच्च दबाव वाला रक्त आपके मस्तिष्क के आसपास के क्षेत्रों में फैल सकता है। इस उच्च दबाव वाले रक्त का आपके मस्तिष्क के ऊतकों पर पड़ने से आपके मस्तिष्क की कोशिकाओं में चोट लग सकती है। इस बाहर फैले हुए रक्त के रसायन आपके मस्तिष्क की अन्य धमनियों को परेशान कर सकते हैं और उन्हें संकीर्ण कर सकते हैं। नतीजतन आपके मस्तिष्क में सूजन आ सकती है, जिससे आगे जाकर मस्तिष्क को गंभीर चोट लग सकती है। जो सेरेब्रल एन्यूरिज्म फट गए हो, उनके सामान्य लक्षणों में शामिल है अचानक तीव्र सिरदर्द होना, जिसे कभी-कभी थंडर क्लैप हेडेक कहा जाता है। आपकी दृष्टि में होने वाली समस्या जैसे कि धुंधला दिखना या दोहरी दृष्टि, मतली आना और उल्टी होना, गर्दन अकड़ जाना या उसमें दर्द होना या भ्रम होना। जो सेरेब्रल एन्यूरिज्म फटे न हो, मुमकिन है उनके कारण कोई भी लक्षण न हो, लेकिन बहुत बड़े और फटे न हो वैसे एन्यूरिज्म के कारण सिर दर्द, एक आंख के नज़दीक या उसके पीछे दर्द होना, धुंधला दिखना या दोहरी दृष्टि, पलकें टलना और आपके चेहरे के एक तरफ सुन्नत या कमजोरी होना। जब सेरेब्रल एन्यूरिज्म फट जाता है तो वो स्थिति एक मेडिकल इमरजेंसी होती है। यदि आपको यहाँ समझाए गए लक्षणों में से कोई भी है तो तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं।
यदि आपका सेरेब्रल एन्यूरिज्म फट जाता है तो आपके डॉक्टर आपको सर्जिकल क्लिपिंग या एंडोवास्कुलर कॉइलिंग के लिए सलाह दे सकते हैं। सर्जिकल क्लिपिंग में आपके सर्जन आपकी खोपड़ी में आपके एन्यूरिज्म के नज़दीक के हिस्से में एक छेद करेंगे और एन्यूरिज्म की स्टेम यानी कि सबसे नीचे का हिस्सा जो उसे आपकी धमनी के साथ जोड़ता है, उसके ऊपर एक छोटी सी मेटल की क्लिप लगाएँगे। ये क्लिप आपके एन्यूरिज्म में रक्त के प्रवाह को जाने से रोकती है। एंडोवास्कुलर कॉइलिंग में आपके डॉक्टर आपके उसंधी यानी कि जांघ के मूल की बड़ी धमनी में एक प्लास्टिक नली जिसे कैथेटर कहा जाता है, उसको डालेंगे। लाइव यानी कि जीवंत एक्सरे यानी कि जो लाइव जीवंत स्थिति दिखाती है, इसका उपयोग करते हुए आपके डॉक्टर धमनी में कैथेटर को आगे बढ़ाएँगे जब तक कि वो एन्यूरिज्म तक न पहुँच जाए। इस कैथेटर के माध्यम से पारित करके आपके डॉक्टर एक या अधिक फ्लेक्सिबल वायर यानी कि लचीली तारों को आपके एन्यूरिज्म के अंदर डालेंगे। एन्यूरिज्म के अंदर इन तारों का एक गुच्छ जैसा बनेगा, जिसे वहाँ रक्त का एक थक्का बन जाएगा, जो एन्यूरिज्म के बाकी की धमनी से अवरुद्ध करके उसे अलग कर देगा। इसी तरह यदि आपको अनरपच यानी कि फटा न हो ऐसा सेरेब्रल एन्यूरिज्म है तो आपके डॉक्टर आपको सर्जिकल क्लिपिंग या एंडोवास्कुलर कॉइलिंग के लिए सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा यदि आपका एन्यूरिज्म छोटा है और उसके कारण आपको दर्द या अन्य कोई लक्षणों नहीं है तो आपके डॉक्टर किसी भी प्रक्रिया को करने से पहले कुछ समय के लिए आपके एन्यूरिज्म का निरीक्षण करेंगे।